नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, गृह मंत्री Amit Shah ने आज दिल्ली में जो गार्बेज प्लांट होता है उसका उद्घाटन किया है, जिसके जरिए जो कूड़ा का ढेर है उससे बिजली बनाई जा सकती है। और इसको लेकर के गृह मंत्री Amit Shah ने सीधे तौर पर केजरीवाल सरकार पर भी हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि केजरीवाल सरकार सिर्फ और सिर्फ सारे पैसे जो है एडवर्टीजमेंट में खर्च करती है और दिल्ली को लेकर के कोई भी योजना और कोई भी विकास योजनाएं बनाते हुए नजर नहीं आती। को लेकर के केंद्रीय मंत्री ने यह भी कहा है कि 2025 तक जो दिल्ली में बड़े-बड़े कूड़ों के अंबार दिखते हैं, कूड़ों के पहाड़ दिखते हैं, वो भी खत्म हो जाएंगे सिर्फ और सिर्फ तीन साल के भीतर, यानी कि 2025 तक। अब इसको लेकर के दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने तंज कसा और उन्होंने कहा कि आप रहने दीजिए, ये काम हम कर देंगे। आपको बता दें, दरअसल Arvind Kejriwal ने ट्वीट कर लिखा, पंद्रह साल से जो काम आप नहीं कर पाए, अब आपको तीन साल और चाहिए। जनता आप पर भरोसा क्यों करे? आप रहने दीजिए, आपसे नहीं होगा। हम अब दिल्ली को कूड़ा मुक्त करके दिखाएंगे। जिसके बाद क्या था, लोगों ने ही इसका जवाब देना शुरू कर दिया और लोगों ने सीधे तौर पर Arvind Kejriwal से ये सवाल पूछ डाला कि आप भी राजनीति में आने से पहले, चुनाव लड़ने से पहले यही कहते थे कि आपकी सरकार आएगी तो आप दिल्ली को पोल्यूशन फ्री बना देंगे, दिल्ली की जो यमुना नदी है उसको बिल्कुल साफ कर देंगे, इसी के साथ ही दिल्ली को ट्रैफिक फ्री बना देंगे। और पंजाब में भी आपने वादा किया था कि जो पराली की समस्याएं हैं उनसे निजात दिलाएंगे, लेकिन आपके दो हज़ार चौदह से लेकर के दो हज़ार बाईस की डेट में एक भी वादा आपने पूरा नहीं किया है। लेकिन आप केंद्रीय मंत्री पर इस तरीके से टिप्पणी करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही लोगों ने यह भी कहा कि पहले आप यमुना साफ करके दिखाइए, जिसे आप दो हज़ार चौदह से लेकर के अब तक गिनाते आए हैं और यमुना दिन ब दिन दूषित होती नजर आ रही है। बता दें, भारत के गृह मंत्री Amit Shah आज दिल्ली में कूड़े से बिजली बनाने वाले प्लांट के शुभारंभ कार्यक्रम में शामिल हुए थे। उन्होंने अपने संबोधन के दौरान दिल्ली में हर रोज लगभग सात हजार मीट्रिक टन कूड़े का निस्तारण होगा ऐसा कहा है। इसी के साथ ही Amit Shah ने दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal पर भी करारा हमला किया है और उन्होंने कहा कि हम Arvind Kejriwal के व्यवहार का लोकतांत्रिक तरीके से जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि इस प्लांट के शुरू होने से दो हज़ार मीट्रिक टन कूड़े को दोबारा उपयोग में लाया जाएगा। साथ ही Amit Shah ने कहा कि यह प्लांट हर रोज पच्चीस मेगावाट बिजली का निर्माण करेगा। साथ ही गृह मंत्री ने कहा कि दिल्ली में भविष्य में कचरे के ऐसे ढेर और पहाड़ नहीं दिखाई देंगे।
आपको बता दें कि जहां गृह मंत्री की ओर से, केंद्र सरकार की ओर से इस योजना को लॉन्च किया गया, जिससे कि जो बड़े-बड़े कूड़ों के अंबार दिखाई देते हैं वो अब दिल्ली के अंदर नहीं दिखाई देंगे। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से पूरे फंड ट्रांसफर किए जाते हैं एमसीडी के जो कार्य होते हैं उसके निस्तारण के लिए, लेकिन देखने को मिलता है कि केजरीवाल सरकार या तो इन फंड को ट्रांसफर नहीं करती एमसीडी को, या फिर इनकी फाइलों को रोक कर रखा जाता है, जिसकी वजह से एमसीडी को तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसी के साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने आरोप लगाया कि Arvind Kejriwal की aam aadmi party चाहती है कि दिल्ली आत्मनिर्भर हो, जबकि भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि राष्ट्रीय राजधानी आत्मनिर्भर हो। साथ ही उन्होंने लोगों से दिल्ली नगर निगम यानी कि एमसीडी चुनाव में इन दोनों में से एक का चयन करने का आह्वान भी किया। गृह मंत्री शाह ने यहां तेहखंड में कचरे से बिजली बनाने के डब्ल्यूईटी का उद्घाटन करने के लिए आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए बड़े तौर पर केजरीवाल सरकार पर आरोप लगाए और कहा कि पूर्व के तीन नगर निकायों के साथ सौतेला व्यवहार किया गया। उन्होंने ये भी दावा किया कि केजरीवाल सरकार पर इन तीनों निकायों के चालीस हजार करोड़ रुपए बकाया भी हैं। उन्होंने कहा कि आप सरकार पर विज्ञापन के मद में बड़ी राशि खर्च करने का आरोप है। शाह ने यह भी दावा किया कि केजरीवाल मानते हैं कि विज्ञापन से विकास होता है, लेकिन उनका ये भ्रम जाल केवल पांच से सात साल ही काम कर सकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि लोगों को विज्ञापन की राजनीति और विकास की राजनीति में चुनाव करना होगा। आपको बता दें कि आने वाले समय में दिल्ली के अंदर एमसीडी चुनाव भी होना है। हालांकि इसको लेकर के तिथि जो है डिक्लेयर नहीं की गई है। और उधर हिमाचल प्रदेश और गुजरात में भी विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसकी वजह से लगातार Arvind Kejriwal की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। देखने को मिल रहा है कि Arvind Kejriwal लगातार अपने लुभावने वादों के जरिए, फ्री की रेवड़ियों के जरिए जनता को गुमराहने की कोशिश कर रहे हैं, जनता के बीच अपनी पैठ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन शायद एक के बाद एक उनके भ्रष्टाचार के पोल खुलते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके मंत्रियों के जो तमाम करतूते हैं उनकी लिस्ट भी सामने जनता के उजागर हो गई है, जिसकी वजह से लगातार Arvind Kejriwal और aam aadmi party को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें जिस तरीके से लगातार देखने को मिल रहा है कि सात आठ सालों से दिल्ली के अंदर Arvind Kejriwal की सरकार है, लेकिन इसके बावजूद अभी भी कचरे को लेकर के कोई भी ध्यान नहीं दिया गया, ऐसा कोई योजना नहीं लाया गया जिससे कि इस कचरे के अंबार के लिए कोई ऐसी योजना लाई जा सके जो कि इसको पूरी तरीके से निजात दिया सके। लेकिन केंद्र सरकार की ये सोच रही, ये पहल रही, उन्होंने एक नई योजना लॉन्च की और एक प्लांट लॉन्च किया जिसके जरिए अब दिल्ली के जो कूड़ों का अंबार है उसको पूरी तरीके से खत्म किया जा सकता है। और इससे खत्म ही नहीं किया जा सकता बल्कि इससे दिल्ली की जनता को भी फायदा पहुंचेगा, क्योंकि इसी कूड़े के जरिए बिजली बनाने का काम किया जाएगा जो कि सीधे तौर पर जनता का फायदा ही होता है। लेकिन इसके बावजूद Arvind Kejriwal केंद्र सरकार की इस योजना की सराहना करते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं, बल्कि सीधे तौर पर आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि रहने दीजिए, आपसे ये चीजें नहीं होंगी। दिल्ली के अंदर देखा जाता है कि आधा से ज्यादा जो काम है वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के द्वारा ही कर दिया जाता है। इसके बावजूद Arvind Kejriwal खुद का बखान करते हैं। तमाम योजनाएं जो कि Modi गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की जाती है, उसको लेकर के Arvind Kejriwal अपना विज्ञापन करवाते हैं दिल्ली के अंदर और ये कहते हैं कि दिल्ली में ये योजनाएं केजरीवाल सरकार की बदौलत है, aam aadmi party सरकार की बदौलत है। अभी हाल ही में देखने को मिला था कि फेम इंडिया के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई राज्यों को बसेस मुहैया कराई थी, उसमें से दिल्ली भी एक थी और दिल्ली के अंदर भी कई सारी बसेस सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से फेम इंडिया स्कीम के तहत दी गई। लेकिन अखबारों में ये ऐड देखने को मिलता है कि ये जो बसें हैं वो Arvind Kejriwal की सरकार के बदौलत दिल्ली वासियों को मिल रही है। इसी के साथ ही कई सारी योजनाएं हैं जिनमें नाम तो Modi सरकार का होता है और काम सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, लेकिन बखान Arvind Kejriwal अपना करते हुए दिखाई देते हैं। बात अगर हम पंजाब चुनाव की करें तो पंजाब में भी उन्होंने बहुत बड़े वादे किए थे, खासकर पराली की समस्या जो कि आम है वहां पर, उसको लेकर भी Arvind Kejriwal ने यह दावा किया था कि हमारी सरकार बनेगी तो हमारे पास ऐसे कई केमिकल्स मौजूद हैं जिसका हम छिड़काव करा देंगे और ये पराली की समस्या उत्पन्न ही नहीं होगी। लेकिन अब जब किसान ये पराली की समस्या की मांग उठा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वो बहुत परेशान हैं, तो इसको लेकर के Arvind Kejriwal ना नुकुर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ ही जिस तरीके से लगातार दिल्ली में डेंगू का प्रकोप बढ़ता जा रहा है तो उसको लेकर भी कई लोगों ने तंज कसा है और कहा है कि Arvind Kejriwal सिर्फ और सिर्फ डेंगू का प्रचार करते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि डेंगू के वार के लिए दिल्ली तैयार है, लेकिन जमीनी स्तर पर ऐसी कोई तैयारी नहीं दिखाई दे रही है, ना तो हॉस्पिटल्स में ना ही मोहल्ला क्लिनिक्स में। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।